MBBS की स्टडी कर रहे स्टूडेंट के एग्जाम को लेकर एमसीआई ने advisory जारी की है। ये advisory एमसीआई के पास आ रहे स्टूडेंट, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के क्वारी को देखते हुए और 16 जुलाई को हुई सभी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर से बातचीत और मीटिंग में ओपिनियन को देखते हुए जारी की है। इसमें शेड्यूल और एग्जाम कंडक्ट के बारे में, दूसरा अपॉइंटमेंट ऑफ एग्जामिनर्स और कंडक्ट ऑफ प्रैक्टिकल और क्लिनिकल एग्जामिनेशन के बारे में बताया है। आप इसको अच्छी तरह से रीड कर लें। वैसे इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं आपको यहाँ बता देता हूँ। सबसे मेन और अहम पॉइंट यह है कि बिना एग्जाम के किसी भी स्टूडेंट को नेक्स्ट लेवल के लिए परमिट नहीं किया जाएगा। मतलब यह है कि MBBS के तीनों प्रोफेशनल, फर्स्ट प्रोफेशनल, सेकंड और थर्ड के University exam अवश्य ही होंगे। नेक्स्ट पॉइंट यह है कि medical college ओपन होने के बाद दो महीने के अंदर MBBS फर्स्ट ईयर स्टूडेंट का कोर्स कंप्लीट करवाना होगा। इसके नेक्स्ट वन मंथ के अंदर University exam कंडक्ट हो जाएगी। मैं आपके नॉलेज के लिए यहाँ बता देता हूँ कि एमसीआई के न्यू करिकुलम के अनुसार MBBS फर्स्ट ईयर की Exam September 2020 में हेल्ड होनी थी, मगर अभी मार्च से ही medical college बंद होने के कारण काफ़ी सारे medical college का कोर्स कंप्लीट नहीं हो पाया है, इसलिए ये Exam September में कंडक्ट न होकर ये medical college ओपन होने के बाद ही कंप्लीट हो पाएगी। नेक्स्ट पॉइंट ये है कि MBBS के फाइनल ईयर की जो सप्लीमेंट्री एग्जाम है जून जुलाई में होनी थी, यानी कि जो फाइनल ईयर में स्टूडेंट फेल हो गए थे उनकी री एग्जाम होनी थी ट्वेंटी ट्वेंटी के मिड में, वो जितना जल्दी हो सकेगा उतने ही जल्दी कंडक्ट करवाने की कोशिश की जाएगी। इसके बाद इसमें यूनिवर्सिटी एग्जामिनर अपॉइंटमेंट के बारे में लिखा है, advisory दी गई है। अगर आप इसको पढ़ना चाहें तो इसको झूम करके पढ़ सकते हैं। तो काफ़ी सारे MBBS की स्टडी कर रहे स्टूडेंट वेट कर रहे थे कि फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर को प्रमोट किया जाएगा या फिर एग्जाम कंडक्ट करवाई जाएगी। तो एमसीआई ने अभी बिल्कुल ये क्लियर कर दिया है कि सभी स्टूडेंट का University exam होने के बाद ही उनको नेक्स्ट लेवल के लिए Admission मिलेगा। अभी ये सारा मामला सिचुएशन पर डिपेंड करता है। सिचुएशन ठीक होने के बाद जैसे ही medical college ओपन होंगी उसके बाद हर एक प्रोफेशनल का एग्जाम शेड्यूल कंसर्न्ड यूनिवर्सिटी द्वारा जारी किया जाएगा, उसके बाद एग्जाम कंडक्ट होगी। तो दोस्तों ये जानकारी थी मेडिकल यूनिवर्सिटी के एग्जाम के बारे में, एमसीआई की advisory के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।